हेलो व्यूअर्स, ZILLI RECIPES में आप सबका स्वागत है। तो व्यूअर्स, हमारी आज की रेसिपी जो है वो बहुत ही तरावट और ठंडक देने वाली है। जी हाँ, आज हम बनाने वाले हैं कैरी पन्ना, और वो भी बिल्कुल आसान और सिंपल तरीके से। तो व्यूअर्स, कैरी पन्ना जो है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसको विटामिन बी मिलता है जब हम इस्तेमाल करते हैं, और ये हमारे हाजमे को बहुत दुरुस्त रखता है और हमारे पेट को जो है ये ठंडा रखता है। तो इसके साथ अगर हम गुड़ को भी ऐड कर देते हैं तो बहुत ज़्यादा जो है वो हेल्थ बेनिफिट्स इसके हमें मिल जाते हैं। तो व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए सबसे पहले आज की रेसिपी के जो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने 750 ग्राम कच्ची कैरी या आम जो हम कहते हैं वो लिए हैं। इनको चुनते वक्त आपको ध्यान रखना है व्यूअर्स कि इसमें रेशे ना हों, यानी कि पूरी तरह से गूदा हो, इसमें पके हुए ना हो। इसी के साथ 200 ग्राम जो है वो चीनी हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो व्यूअर्स, चीनी आप चाहें तो पिसी हुई ले लें और चाहे आप दानेदार चीनी लें। और अगर आप चीनी इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो अगर आप कलर के लिए भी ज़्यादा नहीं सोचते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ गुड़ आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और गुड़ जो है वो आपको जस्ट हाफ़ क्वांटिटी में, यानी कि 100 ग्राम आपको ऐड करना है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप 150 ग्राम भी ऐड कर सकते हैं। तो आपको इसे क्रश कर लेना है और इसके अंदर जो है वो ऐड कर देना है। सिंपल सा तरीका है, क्रश कर लें या काट लें। इसी के साथ हम ऐड करेंगे इसमें भुना हुआ और आधा कुटा हुआ, मतलब पूरी तरह से ना इसको पीसें तो भुना हुआ ज़ीरा एक टेबल टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे। उसी के साथ नमक, सफ़ेद नमक हम इसमें स्वाद अनुसार ऐड करने वाले हैं। पिसी काली मिर्च जो है वो हम चौथाई चम्मच इसके अंदर ऐड करेंगे और चौथाई चम्मच ही हम इसमें काला नमक ऐड करेंगे। तो चलिए व्यूअर्स, आज की प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। अगर आप इसे बहुत जल्दी बनाना चाहते हैं, यानी कि आपके पास समय कम है, तो आप कैरी को जो है सबसे पहले छील लें, ठीक है। तो छील के इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में आप कट कर लें, तो उससे ये जल्दी पक जाएगी। आपको कम मात्रा में पानी डाल करके इसको उबालना होगा। दूसरा तरीका ये है कि आप जो है स्टोव पे या गैस पे जहाँ भी कुकिंग करने वाले हैं उसमें आप पानी जो है इतना पानी उबलने के लिए रखें जिसमें आपकी कैरी जो है वो अच्छे से डूब जाए। यानी कि 1 लीटर पानी में जो है ये तीनों कैरी अगर हम बॉईल करेंगे तो आराम से उबल जाएंगी। तो यहाँ मैंने पानी उबाल लिया है और उसको अच्छे तरीके से मैंने कैरी को धो करके इसमें ऐड कर दिया है। कोई काटना नहीं, कुछ छीलना नहीं। अब हम इसे तकरीबन 10 मिनट तक उबालेंगे। मतलब अगर आपके पास समय है तो आप ये तरीका अपनाएं।
तो 10 मिनट तक इसको उबालेंगे तो कलर इस तरह से बिल्कुल इसका येलो हो जाएगा, यानी कि ये पूरी तरह से पक चुकी हैं। अब इसे कुछ नहीं करना है, एक बाउल में आपको मसल लेना है हाथ से। तो उससे क्या होगा, छिलका और गुठली बिल्कुल अलग हो जाएंगे और आपको जो है वो बहुत ही शानदार वाला क्रीमी टेक्सचर वाला इस तरह का पल्प मिल जाएगा। और इसमें कोई रेशे नहीं है देखिए, और इसको छानने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारी कैरी बिल्कुल कच्ची थी। तो इस तरह से पल्प को आपको तैयार करके एक बोल में रख लेना है। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा ब्लेंडिंग। तो इसमें सबसे पहले जो हमने पल्प तैयार किया है उसको हम एक ब्लेंडिंग जार में जो है वो ऐड कर लेंगे। और हम इसे गाढ़ा बना रहे हैं व्यूअर्स, पतला नहीं बना रहे हैं, तो इसे दो से तीन दिन आप फ्रिज में आराम से ये रुक जाएगा। तो अब इसमें चीनी या गुड़ जो भी आप ऐड करना चाहें कर दें। मैंने चीनी 200 ग्राम इसमें ऐड कर दी है। और अब इसमें डालेंगे हम हमारे बाकी के इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पर इसमें सबसे पहले हम ऐड करने वाले हैं हमारा भुना हुआ ज़ीरा। तो इसमें अभी जाएगा हमारा भुना हुआ जीरा और इसी के साथ हमारा नेक्स्ट जो टेस्ट मेकर इंग्रेडिएंट इसमें जाएगा ऑल्सो गुड फॉर हेल्थ, चौथाई चम्मच पिसी काली मिर्च। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच काला नमक। नमक आप स्वाद अनुसार ऐड करें, टोटली जो है आपके ऊपर है, ठीक है। और अब इसमें एक बहुत ही रिफ़्रेश करने वाली चीज़ हम ऐड करने वाले हैं, क्योंकि हम इसे ज़्यादा दिनों तक फ्रिज में नहीं रखने वाले हैं, तो इसलिए हम इस ताज़े धन पुदीना पत्तियों को जो है वो ऐड करेंगे। लगभग एक टेबल स्पून या एक बड़ा चम्मच या एक कड़छी या मुट्ठी भर आप इसमें पुदीना की पत्तियां डाल दें। ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। तो और अब सर्विंग के लिए क्या करना है आपको, चौथाई गिलास जो भी आप ग्लास ले रहे हैं उसका एक बटा चार हिस्सा जो है उसको कुटी हुई बर्फ़ से आपको भर देना है। और इस तरह से जब बर्फ़ ऐड हो जाएगी तो अब इसमें हर एक गिलास में जो है हमें ऐड करना है तीन टेबलस्पून, ठीक है। तो तीन टेबलस्पून इसमें हमें जो है वो तैयार हमारा कैरी पन्ना का पल्प जो है वो ऐड कर देना है। और उसके बाद इसे जो है हम फिल करेंगे पूरा ग्लास चिल्ड वाटर से, ठंडे पानी से, ठीक है। और इसको कर लेना है अच्छे से मिक्स। तो व्यूअर्स ये हमारा एकदम ठंडा तरोताज़ा और हेल्दी जो है कैरी पन्ना तैयार हो गया है। बहुत आसान रेसिपी है, इसे ट्राई ज़रूर करें। Thank you for watching.